नमस्कार प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं आपका साथी मनदीप कुमार एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल पर, जिसका नाम है M D two reader publication. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए खुशखबरी लेकर आया हूं। हरियाणा में ग्रुप डी की एक बार फिर से जो है रिक्रूटमेंट आ गई है। कितनी वैकेंसीज है, किस प्रकार से फार्म भरे जाएंगे, कब आपके इंटरव्यू होंगे। और एक बात और बता दूं, ये खुशखबरी और इसमें रिटन एग्जाम नहीं होगा, सीधा इंटरव्यू बेस आपको ये जॉब मिलेगी। तो पूरा सिनेरियो भर्ती का क्या रहने वाला है इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल आपको देने वाला हूं। उससे पहले दोस्तों एक रिक्वेस्ट है आपसे, चैनल पर नए आए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों सभी प्रोसेस को देखने के लिए कि भर्ती कैसे पूरी होगी आपको ये वीडियो अंत तक जरूर देखनी होगी। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ख़राब ना करते हुए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, जो हमारी एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होती है, Sonipat district court, Sirsa district court, Karnal और फतेहाबाद, इन सभी के अंदर जो है प्रोसेस सर्वर और पीएन की जो है वैकेंसी निकली हुई है और डायरेक्ट इंटरव्यू बेसिस ये आपकी रिक्रूटमेंट है। तो जो हमारी सिरसा जज है, माफ़ कीजिए सिरसा जो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हैं, वहाँ पर जो है वैकेंसी आई हुई है सिरसा की जो कोर्ट है उसके अंदर। तो public appointment office of the district and session जज Sirsa advertisement application are invited for the following post. तो प्रोसेस सर्वर की इसमें टोटल आठ वैकेंसी है, जनरल की चार है, एससी की दो हैं, बीसीए की एक है और एक्स सर्विसमैन जनरल की एक है। पीएन की छः है जिसमें जनरल की चार हैं, एससी की एक है और बीसीए की एक है। तो इसमें बोला गया है कि number of post can be increase और decrease without any prior notice. तो इसमें वैकेंसीज थोड़ी सी अप डाउन भी हो सकती हैं। क्वालिफिकेशन प्रोसेस सर्वर के लिए दसवीं पास है, पीएन के लिए इसमें आठवीं पास है और जो एज लिमिट है वो अठारह से बयालीस साल है। तो डेट ऑफ पब्लिकेशन पाँच फरवरी को ये फार्म निकले हैं और फार्म भरने का तरीका क्या है, लास्ट डेट इनकी फार्म भरने की पच्चीस फरवरी को चार बजे तक आपको ये फार्म जो है डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज सिरसा के अंदर पहुंचाना, ऑफलाइन ही आपके फार्म होंगे। एप्लीकेशन प्लेन पेपर पर आपको अपना कंप्लीट बायोडाटा देना है, एक उसमें आपको अपना लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटो भी चिपकाना है, अपने एज के प्रूफ, एजुकेशन क्वालिफिकेशन और रिजर्वेशन के प्रूफ उसमें आपको अपने लगाने हैं और अल्फ़ाबेट के हिसाब से इसमें आपके जो है इंटरव्यू होंगे। इंटरव्यू की डेट इसमें पहले ही दी हुई है। तो ए से ई तक जिसका नाम है, प्रोसेस सर्वर के लिए ग्यारह मार्च को होंगे इंटरव्यू, एफ से एच वालों के लिए बारह मार्च को, आई से एम के तेरह मार्च को, अल्फ़ाबेट एन टू आर चौदह मार्च और अल्फ़ाबेट एस टू जेड पंद्रह मार्च, ये प्रोसेस सर्वर के लिए। और पीएन के लिए जो आपके इंटरव्यू होंगे ए टू एफ सोलह मार्च, जी टू एम अठारह मार्च, एन टू आर उन्नीस मार्च और एस टू जेड बीस मार्च। कोई सेपरेट कॉल लेटर इंटरव्यू के लिए नहीं बुलाया जाएगा। तो इसमें आपके सीधे इंटरव्यू है, फार्म भरिए, अपना प्लेन पेपर पे बायोडाटा लिखिए, फोटो चिपकाइए और पच्चीस फरवरी तक आप डिस्ट्रिक्ट सेशन जज सिरसा में उसको सबमिट करा दीजिए। आप इंटरव्यू की डेट यहाँ से देख सकते हैं। बार बार आप जब भी आपको इंटरव्यू की डेट देखनी हो आप चैनल पर वीडियो चलाकर देख सकते हैं और अपना इंटरव्यू की डेट जो है पता कर सकते हैं। रिपोर्टिंग टाइम साढ़े नौ बजे रहेगा आपका, जिस दिन भी आपका इंटरव्यू हो। इसके अलावा जो आपके फार्म निकले हैं, यही प्रोसेसर के और पीएन के डिस्ट्रिक्ट सेशन जज सोनीपत के अंदर निकले हुए हैं। यहाँ पर प्रोसेस सर्वर की जो है एक वैकेंसी है, दसवीं पास इसमें होना चाहिए और पीएन की पाँच हैं जर्नल के लिए। और दोस्तों इसमें जो आपकी एलिजिबिलिटी है, आठवीं पास इसमें मांगी गई है। स्वीपर की भी इसमें जर्नल की एक वैकेंसी निकली हुई है, जिसमें पाँचवीं पास इसमें क्वालिफिकेशन मांगी गई है। अठारह से बयालीस साल तक इसमें आपकी एज क्राइटेरिया रहने वाला है। और इसमें जो लास्ट डेट है इसमें बाईस फरवरी है और उसमें आपकी पच्चीस फरवरी थी सिरसा वाले में। इंटरव्यू शेड्यूल एक मार्च को आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा। S T T P S colon double slash district dot e court dot G O V dot in slash Sonipat की वेबसाइट पर एक मार्च को आपके एडमिट कार्ड और इंटरव्यू का पूरा इसमें प्रोसेस आपको मिल जाएगा। तो ये सोनीपत, इसके अलावा करनाल और फतेहाबाद में भी प्रोसेस सर्वर और पीएन की वैकेंसी निकली हुई है। करनाल के अंदर पाँच हैं और फतेहाबाद के अंदर आठ हैं, तो उसमें भी ऐसा सेम प्रोसेस रहने वाला है। तो दोस्तों यही आपके लिए न्यूज़ लेकर आया था। आठवीं और दसवीं पास के लिए सुनहरा मौका है, रिटर्न एग्जाम नहीं है, डायरेक्ट इंटरव्यू बेस्ड जॉब है। तो आप फॉर्म भरिए ज़्यादा से ज़्यादा और वीडियो को लाइक करें और शेयर जरूर करें ताकि सभी भाइयों को पता चल जाए कि हरियाणा में नई वैकेंसी आई हुई है। तो दोस्तों LATEST UPDATE के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।